इंसान और पतंग जैदा हबा उरे तो समझ लेना वो कटने वाला है बदला तो दुस्मन लेते हैं हम तुम आप करके सिधा दिल से निकाल देते हैं कितने भी अच्छे कर्म कर लो तारिफ समसान में ही होगी अपनी अच्छाई पर इतना भरोसा रखो कि जो भी तुम्हें खोएगा यकिनन रोएगा जो हमें समझ ही न सका उसे पूरा हक है हमें अच्छा बुरा कहने का क्योंकि जो हमें जान लेता है वो हम पर जान देता है इंसान नहीं बोलता उसके दिन बोलते हैं जब दिन नहीं बोलते तो इंसान लाक बोले उसकी कोई नहीं सुनता रेश चाहे गारियों की हो या जिन्दगी की जितते वो ही लोग हैं जो सही वक्त पे गेर बदलते हैं मुसीबत आये तो ये मत सोचना की और कौन काम आएगा बलकि ये देखना की कौन साथ छोर कर जाएगा घटिया लोगों की सबसे बड़ी पहचानिया है की उन्हें आप जितनी जायदा इज्जत दोगे वो आपको उतनी जायदा तकलीफ देंगे एक हाथ में मक्खन डखो और एक हाथ में चूना जहां जिसकी जरूरत परे उसको लगाते जाओ लाइफ में कभी दुखी नहीं होंगे लोग कहते हैं कि किसी के चले जाने से जिंदगी अदूरी नहीं होती, मगर ये भी सच है कि लाखों मिल जाने से उस सक्स की कमी पूरी नहीं होती पिता के द्वारा डाटा गया पूत्र, गुरू के द्वारा डाटा गया सिस्य, तथा सुनार के द्वारा पिता गया सोना, ये सब आभुसन ही बनते हैं पत्थर में बस एक कमी होती है, कि वो पिगलता नहीं है, लेकिन उसकी खुबी है, कि वो बदलता नहीं है दम तोर देती है माबाप की ममता जब बच्चे कहते हैं कि तुमने किया ही किया है मेरे लिए खुश रहने का बस एक ही मंत्र है उम्मीद बस खुद से रखो किसी और इंसान से नहीं अपने जीवन के हर बीते हुए दिनों की शुक्रिया करना चाहिए क्योंकि अच्छे बीते हुए दिन ने हमें खुशी दी तो बुड़े बीते हुए दिन ने सबक दिये नए रिष्टे ना बने तो मलाल न करना पुराने टूट न जाये इतना बस खयाल रखना जिंदगी की हर सुबह कुछ सर्तें लेकर आती है और जिंदगी की हर साम कुछ तजुर्वे दे कर जाती है जैदा समझदार और मुर्ख में कोई फर्क नहीं होता ये दोनों किसी की नहीं सुनते कभी-कभी हम गलत नहीं होते बस ओ सब्द नहीं होते जो हमें सही सावित कर सके बात करने का मज़ा तो उन लोगों के साथ आता है जिसके साथ बोलने से पहले कुछ सोचना न परे मन में उतरना और मन से उतरना केवल आपके वेभार पर निर्वर करता है पहारों की तरह खामोस है आज कल के संबंदा और रिष्टे जब तक हम इदर से पुकारे नहीं उदर से आवाज ही नहीं आती भड़ी भी जेव आपको कई गलत रास्तों पर ले जा सकती है लेकिन खाली जेव आपको जिंदगी के कई मतलब समझाती है इंसान की समझ सिर्फ इतनी है कि उसे जानवर को हो तो नाराज हो जाता है और सेर को हो तो खुस हो जाता है आप होस्यार हैं अच्छी बात है पर हमें मुर्ख ना समझे या उससे भी अच्छी बात है दो बातें अपने अंदर पैदा कर लो एक तो चुपराना दूसरा माफ करना क्योंकि चुप रहने से बरा कोई जबाब नहीं और माप करने से बरी कोई सजा नहीं